इस वीडियो को देखने का बाद आपके दिमाग में सिर्फ एक ही ख्याल आएगा पैसा ही पैसा हुगा लेकिन जब आप काम करना स्टार्ट करेंगे और मेहनत नहीं करेंगे तो आपके दिल में मेरे लिए सिर्फ यही दुआ निकलेगी हाँ ये वो लोग होते हैं जो 10 से 12 साल सकूल और कॉलेज में जाय करते हैं फिर 10 और 15 मिनट की वीडियो देखने के बाद ये एकस्पेक्ट करते हैं कि भाई हम अभी से पैसा कमाना स्टार्ट हो जाएं भाई हलवा है क्या हलवा ही क्या मैं जितने भी आपको अर्निंग प्रूफ दिखाता हूँ ये वन कि लिंग अर्निंग नहीं होती इसके पीछे मैनत होती है और जब भी मैं कोई वीडियो बनाता हूँ उसमें आपको रोड मैप प्रोवाइड करता हूँ सही रास्ता प्रोवाइड करता हूँ बाकी मैनत आ QPY में लगभग 32,000 पर बनते हैं डॉलर के आज की रेट के इसाब से अब ये 32,000 कोई कम नहीं है इतने पैसों में लोग आसानी से बिक जाते हैं इतने पैसों में पाकिस्तान में अगर कोई निया बंदा 12 गंटे गधों की तरह काम करें और एक महीने तक लगातार काम करता र करके आपको बोर नहीं करना चाहता ना ही आपना टाइम वेस्ट करना चाहता हूं इस वीडियो में आपको मॉनिट टैक के बारे में बताने वाला हूं जिस पर काम करके मुझे ये लगा के एड्ट टेरा के निसबत ये कुछ ज्यादा ZPM प्रोइड करता है सबसे पहले तो आपको प्रूफ दिखा दो ये मॉनिट आइक का काउंट है यहां पर देख रहा हूंगे फिलहाल जीरो डॉलर्स हैं यह पहले की अर्निंग की हुई है इसको मैं एक बार रीफ्रेश करके आपको दिखा देता हूं क्योंकि इस मन्त की कोई प्यार्निंग नहीं है यहां पर यहां पर टोटल अर्निंग आपको दिखा दे रही है 114 डॉलर है यहां पर हम इससे पिछले मन्त में जाते हैं तो यहां पर 80 डॉलर है उसके बाद इस पे कुछ पहले काम किया था आपको वो exact date दिखा देता हूं जिसमें कुछ डॉलर्स अर्न किये थे अब यहां पर यह इतने बन गए तो यह तो रहा आपका proof और यहां पर हमने pioneer bank का use करके यहां से हमने withdraw लिया इस वीडियो को देखने का बाद अगर आपको कुछ भी valuable लगता है आपको कुछ भी नया सीखने को मिलता है तो subscribe और like करना तो बनता है description में whatsapp channel और telegram का link पी आपको मिल जाएगा उस अगर आप कोई part skip करना चाहते हैं तो आप time stamp पे click करके part को skip कर सकते हैं मैं आपको suggest यह करूंगा अगर आप beginner हैं तो आप वीडियो का कोई भी part skip ना करें blogger and Pinterest account creation इसका मैंने आपको पहले बता दिया था कि यह वीडियो connected है किसी दूसरी वीडियो के साथ उस वीडियो का आपको description में link मिल जाएगा blogger और Pinterest का account आप वहाँ से देखकर create कर सकते हैं अगर आपको नहीं create करना आता अगर आपको create करना आता है तो बहुत अच्छी बात है आप यहां से आगे वीडियो को continue करें how to create money tag account google में जैसे आप money tag सर्च करेंगे आपके सामने इस तरह का page आ जाएगा first link पे अगर आपको monetag.com दिखाए देता है तो आप first link पे भी click कर सकते है नहीं तो आपने scroll down करना है यहाँ पे नीशे आपको इस तरह का logo और यह website आपक यह Co venir 한국ering किरिट करना आता है तो यहАं पे přाप्लिचर आपने यहां पर करना है और यह पे individual ख Absolutely आफर करना है यहाँ पर आपने अपना first name देना है और आपना last name देना है झाना यहांपने अपना country देना है जो भी आप going to agree हैं वह आपने यहांपर click करना आगर आपको country इंडिय है तो आपने इंडिया स्लेक करना नहीं तो अगर आप पाकिस्तान में है आपके आपने इंडिया लग्रा है और दूसरी बात यह के यहां पर यह लोग बिलाज्न करते हैं तो मैक स्णों कर rechts करें और और ज्सक्रेस कोशिश करें सही details provide करें क्योंकि जब आप सही details provide नहीं करेंगे तो आपको यहाँ पर ID verification का issue आ जाएगा यहाँ पर आपने अपना email देना है यहाँ पर आपने फून नंबर देना है और यहाँ पर आपको messenger का कह रहे हैं यहाँ पर आपको यह पर अपना यह traffic generate करना है तो यहाँ पर आप Pinterest.com कर सकते हैं अगर आपके Pinterest की कोई profile है तो यहाँ पर डिरेक्टली उसका username भी दे सकते हैं और यह आपको कह रहा है कि how did you know about us यहाँ पर आपने YouTube लिख देना है यह कोई भी यहाँ पर यहाँ पर होंगा सकते हैं यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यह यह बैस आप पर लिख सकते हैं यहाँ पर आपने website template को यूस करेंगे उसके बाद यहाँ आप आपने आपने और रोबोट पर क्लिक करना है और यह कैप्चर आपने फिल कर देना है साइन अप पर क्लिक कर देना है उसके बाद इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आजएगा आपने अपना इमेल चेकर अब कुछ इस तरह का इमेल आएगा यहाँ पर आपने बंगा है अब बात करते हैं कि यहाँ मेजिस क्रिएट करनी है और इमेजेस से आपने वीडियो को यूज कर पर आप लेप्टॉप यूज़ करना चाते हैं तो उसके लिए पहली वीडियो में आपको डिटेल दी गई है लेकिन अगर आपके पास मुबाइल ही है तो आज मैं आपको मुबाइल में करके दिखाने वाला हूँ ऐसा नहीं है कि आज मैंने आपको इस टॉपिक के बारें बता दिया और आप इसी में लगे रहे हैं हमेशा हमेशा के लिए ऐसा आपने बिल्कुल भी नहीं करना यह से आप trends.pinterest.com ओपन करेंगे यहाँ पे आपको USA के trends नजर आते हैं और हमें चाहिए भी USA के trends स्क्रोल डाउन हम करते हैं यहाँ पे आपको यह monthly trends बता रहे हैं कि भाईया मन्त में कितनी changes आई हैं इससे पिछली वाली वीडियो मैंने आपको बताया था कि Halloween Nails यह तीसरे नमबर पे था लेकिन आज यह पहले नमबर पे आ गया है मैंने आपको यह बताया था पिछली वीडियो में कि भाईया इसको आप देख लें यहाँ पे इसका graph 400% उपर जाने वाला है यहाँ पे आप देख सकते हैं आज तीसरे नमबर पे और आज पहले नमबर पे आ गया तो अगेन आपके पास यह 15 दिन है 15 दिन के बाद यह जो ट्रेंड है यह नीजे चिला जायाएगा आप मेरी पुरानी वीडियोज अगर आप देखते हैं तो वहाँ पे मैंने आपके साथ प्रूफ भी शियर किये हैं इमेजिस जनरेट करने के लिए आपके पास CapCut का होना बहुत ही जरूरी है अगर आपके पास CapCut नहीं है तो आप यहाँ App Store में जाएं या Play Store में जाएं अपने अब इस Play Store का आप देख के Confuse नहों क्योंकि यह iPhone है आपके पास Android होगा तो इसका इंटरफेस अरग होगा लेकिन यह जो सॉफटर है यह सभी में है अगर आपको यहाँ पे कोई Update वगरा कहता है तो आपने इसको Update लाजमे से कर देना है अपडेट होने के बाद आपने इसको Open कर लेना है जैसे यह आप Open करेंगा यहाँ पे आपको इस तरह का इंटरफेस मिलेगा यहाँ पे आपको कोने में expand का option मिलेगा आपने इसको expand करना है तो नीचे जितने भी CapCut में features हैं यह आपको मिल जाएंगे अब CapCut बहुत एक popular video editor बन चुका है यह TikTok का ही software है इसमें ऐसी ऐसी चीजें हैं जो के बहुत हाई paid software में मिलती हैं आपको free में provide कर रहा है पिछली वीडियो में मैंने आपको यह भी दिखाया था कि इसका आप website पे जाके same canva की तरह इसको कैसे use कर सकते हैं वो भी free of cost अब यहाँ पे आपको text to image का option मिलेगा आपने यहाँ पे के लिए करना है और यहाँ पे आपको कुछ इस तरह का interface मिलेगा already generated images भी आपको यहाँ पे मिलेंगी अब इस तरह की अगर images आप capture करवाना चाहें तो आप लागों रुपया खर्च करके इस तरह की यह 1000 रुपया पाकिस्तानी खर्च करके आप यहाँ पे इस तरह की images बनवा सकते हैं लेकिन यह आपको original free of cost provide करता है AI अब मैं यहाँ पे आपके सामने ही create करता हूँ यहाँ पे आपको नीचे text box मिल जाएगा यहाँ पे आपने अपना जो prompt है वो देना है अब prompt क्या होता है AI को हमने बताना होता है कि भाया हमें क्या जाएए अब यहाँ पे मैंने एक इसको prompt दिया है अब मुझे नहीं पता कि यह मुझे क्या generate करके देगा अगर आपको कोई भी image सही नहीं लगती तो आप इस prompt change करके इसको कह सकते हैं क्योंकि यह AI है यह इनसान नहीं है यहाँ पे हम generate पे क्लिक करते हैं देखते हैं कि जो हम सोच रहे हैं वैसी image मिलती है या नहीं मिलती अगर वैसी मिलती है तो best नहीं तो आप इसको prompt change करके देंगे आपको मजीद अब यहाँ पे आप देख सकते हैं इससे अच्छी images आपको कहां मिलेंगी मुझे यह बताएं मैं कहता हूँ कि यह perfect images है perfect कह सकते हैं जिसको अब जो भी आपको image पसंद है मुझे तो सारी के सारी images पसंद है जो भी आपको पसंद है आपने उस पर क्लिक करना है और यहाँ पे नीशे आपको upscale का option मिलेगा आपने इसको upscale पे क्लिक कर देना है तो यह image आपको HD में मिल जाएगी अब यहाँ पे आप देख सकते हैं यह HD में image आगी है यहाँ पे हम इसको save पे क्लिक करते हैं save करने के लिए यह image हमारी save भी हो चुके है और मैं यहाँ पे चारो images को save कर लेता हूँ क्योंकि हमें चाहिए video यह images save करने के बाद आपने यहाँ पे बैक पे चले जाना है और यहाँ पे अपने create new project पे क्लिक करना है यहाँ पे आपने photos पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो भी आपको images आपने अभी download की है उनको आपने सभी को select कर लेना है यहाँ पे अपने add पे क्लिक करना है यह आपके सामने images आ जाएंगी अब यहाँ पे सबसे पहला जो आपने काम करना है वो है इसका expect ratio यानि screen का जो size है यह आपने select करना है वो आपको यहाँ पे मिले का ratio पे इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप vertical format में इसको select कर सकते हैं इस तरह से उसके बाद okay कर देना है अब यह आपको background जो है यहाँ पे कुछ इस तरह का दिखाई दे रहा है तो इस background का आप color change कर सकते हैं यहाँ पे आपने last में यहाँ canvas पे जाना है और यहाँ पे आप blur भी choose कर सकते हैं इस तरह से यह कुछ आपको perfect दिखाई देगा okay कर देना है अब यह जो blur effect है यह आपने सभी पे apply करना है इसके लिए आपने यहाँ apply to all पे click करना है और okay कर देना है अब यह जितनी भी आपकी मेज़ेद है यह सब पे लग चुका है और last में यह जो आपको option मिलता है logo वाला इसको आपने यहाँ से delete कर देना है अब यह आपकी इतने second की वीडियो बन चुकी है अगर आप इसको customize करना चाहते है यहाँ पे आप इसको बड़ा करना चाता है इस तस्वीर को यह आप इने क्लिक करना है और यहाँ पे दोनों fingers की मदद से आपने इसको यहाँ पे zoom in कर लेना है जितनी भी आप pictures यहाँ पे change करना चाहते है उनको आपने अपने साब से zoom in कर लेना है उसके बाद आपने यहाँ पे background music लगाना है background music लगाने के लिए नीचे आपको audio का option मिलेगा आपने इस पे click करना है sounds पे click करना है और यहाँ पे आपको coffee trending sounds मिल जाएंगे यहाँ पे recommended sounds आपने यहाँ से कोई भी choose कर लेना है मैंने एक sound यहाँ पे choose कर लिया है sound choose करने का बाद यहाँ पे आपने इसको cut कर लेना है यहाँ पे आपको sound fit आ रहा है यहाँ पे आपने cut कर लेना है बागी sound को delete कर देना है और यहाँ पे आपने इसको export पे click कर देना है इतना time लगा हमारी वीडियो यहाँ पे बन चुकी है अब आपको चाहिए होगा Pinterest का account Pinterest account यूज़ करने से पहले मैं आपको बताता हूँ कि आपने link किस तरह से setup करना है link का setup करने के लिए आपने blogger में आ जाना है सबसे पहले तो हमने जो monetag का account create किया था उस पे आपने आ जाना है यहाँ पे आपको direct link option मिलेगा इस पे आपने के लिए करना है और यहाँ पे add direct link पे के लिए करना है अब direct link का यहाँ पे नाम दे देना है कोई भी आप दे सकते हैं get tag पे के लिए करना है अब यह आपको यहाँ पे link मिल चुका है यहाँ से आपने इसको copy कर लेना है अब copy करने के बाद हम इसको चेक करते हैं भाईया ये वर्क भी कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये redirect होके किसी दूसरे link पर चला जा रहा है इसी तरह से जिस तरह adds रहा के link होता है अब ये link तो हमें मिल चुका है अब यहां पे आपने एक trick use करनी है वो ये होती है कि सबसे पहले तो आपने images पोस्ट करनी है यहां पे वही वाली जो आप वीजियो में शो करना चाहेंगे वही वाली images आपने यहां पे पोस्ट करनी है यहां पे create new post पे किलिक करना है और यहां पे आपने nails related कोई भी यहां पे title लिख लेना है जैसा कि जितनी भी आप images यहां पे लगाना चाहते हैं अगर आप यहां पे 10 images लगाना चाहते हैं तो दस के 10 आपने यहां पे लिखना है उपर और यहां पे आप देख सकते हैं इस तरह का मैंने कुछ यहां पे title दे दिया इसका आप भी इस तरह को कुछी मिलता जलता title रख लेना यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ पे आपने images पे क्लिक करना insert image upload from computer और यहाँ पे चूस फाइल क्लिक करके आप अपनी images यहाँ पे ला सकते हैं फिलाल मैं यह तीन images यूज कर रहा हूँ जो कि हमने अपने mobile से download की थी तीनों को select करता हूँ मैं यहाँ पे यह तीनों images हमारे आ चुकी हैं इनके बीच में आपने कुछ space दे देना है और यहाँ पे आपने यह लिख देना है see more ख्यान रहे यह कोई real तरीका नहीं है यह just हम एक trick को use करते हैं ताकि कोई यहाँ पे click कर रहे और हमारा भी add revenue बने है जो हम यहाँ पे मैनत करते हैं उसका फल हमें मिले तो यहाँ पे हम एक trick use करते हैं इस पे आपने see more पे click करना है यहाँ पे आपने link पे click करना है और यहाँ पे आपने link paste कर देना है जो के आपने money tag के account पे create किया था apply पे click कर देना है अब यह सेम तरीका आपने यहाँ से copy करना है इसको यहाँ पे paste कर देना है और यहाँ पे आपने इसको paste कर देना है center में अब यह हमने अपने buttons लगा दिये हैं अगर आप ज्यादा earning करना चाते हैं यह चाते हैं कि अगर गोई यहाँ पे click का के करता है नहीं भी करता तब भी वो यहाँ पे आपकी earning हो जाए उसके लिए आप यहाँ पे ads भी लगा सकते हैं जो कि मैंने पिछली वीडियो में detail के साथ बता है आपको description में link मिल जाएगा दूसरा तरीका यह है कि आप इसके back में भी आप link लगा सकते हैं यही same वाला picture पे click करना है image पे click करना है और यहाँ पे link पे click करने के बाद आपने अपने link के साथ इसको कर लेना है replace link आपने यही वाला use करना है जो कि हमने copy किया था आपने month है कि account से apply now करना है दूबारा से images पे click करना है इस URL को आपने cut करके अपना URL paste करना है सभी images के साथ आपने यही काम करना है post हमारी यहाँ पे ready हो चुकी है अब आपने इसको preview पे click करना है post हमारी यहाँ पे बन चुकी है अब इस blogger की website को को कोई customize वगरा करने की जरूत नहीं है अब Halloween का event आने वाला है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं Halloween related आपको बहुत सारी यहाँ पे चीज़े मिल जाएंगी यहाँ पे आपको products भी मिल जाएंगे जो लोग यहाँ पे promote करते हैं सभी लोग इस तरह से अरनी नहीं करते लोग यहाँ पे बड़े बड़े काम करते हैं लकिन अगर आपको कोई भी काम नहीं आता आपको पास zero investment है तब आप यह काम स्टार्ट कर सकते हैं आपने आप प्लस के आइकान पे किलिक करना है और यहाँ पे idea pin पे किलिक करना है तो यहाँ पे आप लिक सकते हैं इसको यहाँ पे टेक्स बगरा दे सकते हैं अब एक और बात main important बात यह है कि आपने हर वीडियो में आपने लिंक नहीं देना आपने तीन वीडियो पॉस्ट करनी है चौती वीडियो में आपने लिंक देना है अगर आप हर वीडियो में देंगे तो जल्दी आपका पिंटरस का अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा सस्पेंड हो जाएगा यहाँ पे आपने next पे किलिक करना है यहाँ पे आपने वही title दे देना है जो कि आपने वहाँ पे दिया था तो आप यहाँ पे create new board पे किलिक करके अपने board का नाम राख सकते है Halloween related उसके बाद मैं आपको एक और time saving तरीका बताने वाला हूँ वो यह है कि आपने advance setting पे किलिक करना है यहाँ पे allow comments बगर आपने कर देना है और यहाँ पे अगर आप यह चाहते हैं कि उसको एक गंटे बाद तो आपने एक गंटे बाद करने के लिए यहाँ पे select करना है 14 तरीक और यहाँ पे आपने time को select कर लेना है यह आपको side में time वगरा show हो रहा है आपने यहाँ पे इसको share कर देना है अब इसको आपने publish पे click कर देना है यह हमारी वीडियो publish हो चुकी है scroll up हम इसको करते हैं अब यहाँ पे जब भी कोई आपकी यह वाली idea pin को open करेगा तो उसको यहाँ पे नीचे wizard का option मिलेगा अगर कोई यहाँ पे विज़र्ट पे click करेगा आपकी website पे redirect हो जाएगा अब इस तरीके को आप बहुत सारे कामों के लिए use कर सकते हैं आप अपने website के traffic को increase करने के लिए यह तरीका use कर सकते हैं और बहुत सार लोग ऐसा कर रहे हैं लेकिन बताता है यहाँ पे कोई भी नहीं है यहाँ विज़र्ट पे कर सकते हैं यहाँ पे और पेमिंट आपने अपने आइड करना है अपना PayPal अगर आपके पास है तो वह भी आप एड कर सकते हैं उसके लिए आप यहाँ पर प्रोफाइल पे click करेंगे तब आप यहाँ पे इसको अड कर सकते हैं अगर आप यहाँ पे कोई और पेमिंट मैथट अड करना चाहते हैं यहाँ पे जैसे इंडिया में पेटियम बगरा है तो यहाँ पे आप रिक्वेस्ट पे create request पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपने उसका नाम देना है और यहाँ पे save कर देना है तो वो जल्द ही आप से contact करेंगे और आपका वो method यहाँ पे add कर देंगे अगर इस तरीके को use करके आप adds डरा से आरने करना चाहते हैं तो left वाली वीडियो आप देख सकते हैं और अगर आप एक blogger है और आप अपना add sense अप्रूब करवाने चाहते हैं तो right side वाली वीडियो देख सकते हैं